एम एस वर्ड में आप तीन बार माइनस ऐसे टाइप करके एंटर करेंगे तो सिंगल लाइन आपको देखने को मिलेगी। और तीन बार अगर आप ये इक्वल्स टू के सिंबल को डाल के एंटर करेंगे तो डबल अंडरलाइन आपको यहाँ पे दिखाई देगी, ठीक है? उसके बाद अगर आप हैशटैग को तीन बार ऐसे प्रेस करते हैं और एंटर करते हैं तो ये वाली डिज़ाइनिंग एक तरीके से जो लाइन है, ये आपको यहाँ पे शो करेगी। और अगर आप यहाँ पे स्टार का सिंबल तीन बार ऐसे टाइप करते हैं और एंटर करते हैं तो यहाँ आपको कौन सी लाइन दिखाई देगी? डॉटेड लाइन इस तरीके से आपको दिखाई देगी। और अगर आपको जिगजैग वाली लाइन चाहिए तो उसके लिए शिफ्ट के साथ वन बटन होता है, उसके बगल में आपको टिल्डे वाला सिंबल मिल जाएगा, ये वाला। इसको तीन बार आप ऐसे टाइप कीजिएगा और एंटर करेंगे तो ये जिगजैग वाली जो लाइन है, ये आपको शो हो जाएगी। और इन सब लाइन का यूज़ आप कहाँ करोगे? इन सब लाइन का आप यूज़ इस तरीके से कर सकते हो, जैसे आपने यहाँ पे कोई हेडिंग डाली और उसके बाद आप यहाँ पे सिंपल लाइन डालना चाहते हैं तो सिंपल माइनस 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 करके एंटर करेंगे तो यहाँ पे लाइन आपकी इंसर्ट हो जाएगी।